हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे आप सभी लोग? उम्मीद है सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। आज हम बात करने वाले हैं बीपीएससी एग्जाम की, जो आपका होने वाला है एग्जाम, और कई सारे लोग निकल भी चुके होंगे अपने अपने घरों से एग्जाम सेंटर तक पहुंचने के लिए। आपको एक यहाँ पर OMR शीट दी गई थी बीपीएससी की तरफ से, जो कि नमूना के रूप में आपको दी गई थी, आप भरना सीख जाएँ उसको। यहाँ पर इन लोगों ने एक बहुत ही बड़ी मिस्टेक यहाँ पर की है। अगर आपको ओरिजिनल OMR शीट इस प्रकार से मिलती है तो आपको दिक्कत हो सकती है। जैसे कि अगर हम बात करें इस साइड में देखिए अनुक्रमांक आपको यहाँ पे भरना है। अनुक्रमांक भरने के लिए आपके पास में जो आपका एडमिट कार्ड है उसमें छः अंक दिए गए होंगे। आपका जो रोल नंबर है वो कितने का है, छः अंक का है। जबकि जो यहाँ पे स्पेस दिया गया है वो सात है। यहाँ पर कितने हैं, सात हैं। तो सबसे बड़ी दिक्कत आपको अब ये आने वाली है कि आपको अपना अनुक्रमांक किस प्रकार से भरना है। क्या आपको आगे का एक छोड़ देना है, मतलब ये आगे का जो एक कॉलम है इसको छोड़ना है, फिर पीछे वाला छोड़ना है। इस चीज़ में बहुत बड़ी दिक्कत है। कई सारे लोग यहाँ से भरना शुरू करेंगे पहले से तो उनका अंतिम वाला छूटेगा। कई सारे लोग जो है आगे का छोड़ेंगे तो पीछे तक भर देंगे। तो इस प्रकार की आपके सामने दिक्कत आने वाली है और इस दिक्कत का सामना हर एक स्टूडेंट को करना पड़ सकता है अगर आप अपने आप भरेंगे तो। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको सबसे पहले OMR शीट देखने किस प्रकार की मिलने वाली है। उसके बाद में आपको क्या करना है, अगर इस प्रकार से आप देखेंगे ओरिजिनल OMR शीट दी गई है, उसमें भी आपके सात कॉलम यहाँ पर दिए गए हैं भरने के लिए। तो आपको जो वहाँ पर ड्यूटी लगी होगी जिन टीचरों की भी आपके कक्षा कक्ष निरीक्षक की जो ड्यूटी रही होगी उनसे आपको पूछना है कि हम अनुक्रमांक किस प्रकार से डालें, कि आगे का हमें एक कॉलम छोड़ना है फिर पीछे का छोड़ना है। ऐसा करने के बाद ही आप अपना अनुक्रमांक डालेंगे यहाँ पर। अगर आप अपनी होशियारी दिखाएंगे तो हो सकता है आप पहला छोड़ें या फिर लास्ट में छोड़ें तो आपका गलत हो सकता है, क्योंकि अगर इस प्रकार से कॉलम दिए गए होंगे तो आयोग की तरफ से कोई ना कोई एडवाइजरी जरूर जारी की गई होगी जो आपके कक्ष निरीक्षक के पास तक पहुंच चुकी होगी। वो आपको जरूर बताएगा कि आपको पहले का कॉलम छोड़ना है या फिर लास्ट वाला कॉलम छोड़ना है। उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पर OMR sheet serial number आपको डालना है, जो आपको बहुत ही विधिवत तरीके से डालना है देख करके, क्योंकि अगर आप यहाँ पर कुछ भी गलत करते हैं तो आप एग्जाम से बाहर हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर बिगाड़ने या फिर दोबारा से भरने का कोई भी झंझट नहीं होता है। आपको पता है कि मशीनरी सब कुछ चेक होता है, स्कैनिंग होती है इसमें, तो एक बार गलत यानी आप एग्जाम से बाहर हो सकते हैं। तो आपको बहुत ही डिटेल्ड और बहुत ही आराम से सब कुछ भरना है। जहाँ पर आपको दिक्कत नज़र आए वहाँ पर आपको अपने जो आपका निरीक्षक होता है, जो आपकी देखभाल करते हैं कक्षा में, दो लोगों की ड्यूटी लगाई जाती है अधिकतर, तो आपको उनसे पूछ लेना है। उसके बाद में डेट ऑफ बर्थ आपको डालनी है। मान लीजिए किसी की डेट ऑफ बर्थ है पंद्रह तारीख, तो आपको आगे वन लिखना है, उसके बाद में फाइव लिखना है, इस प्रकार से डालना है। पंद्रह सात मान ले तो यहाँ पे जीरो, यहाँ पे सेवन, और उन्नीस सौ तिरानवे तो यहाँ पे वन, यहाँ पे नाइन, और यहाँ पे नाइन, यहाँ पे थ्री, तो इस प्रकार से आपको डालना है। तो आपको कोई जल्दबाजी नहीं करनी है, पूरे कॉलम भरने, जितने भी कॉलम दिए गए हैं डेट ऑफ बर्थ के लिए। कई सारे लोग साठ में डाल देते हैं, जैसे कि एक तीन दो हज़ार पाँच, तो जीरो पाँच नहीं आपको लगाना है, पूरा दो हज़ार पाँच या फिर दो हज़ार सात जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ रही हो वही आपको डालनी है, पूरे डिटेल्ड में डालनी, शॉर्ट फॉर्म में नहीं डालनी है। उसके बाद में आपको नीचे आना है, फिर इतना भरने के बाद में फिर आपको नीचे आना है। नीचे देखिए आपके सामने दिखा गया मुख्य पेपर विषय, उसके बाद में आपको यहाँ पे भरना है। तो यहाँ पे दिया गया है सामान्य अध्ययन, यानी ये जनरल स्टडीज का पेपर रहने वाला है। तो यहाँ पे पहले से भरा भराया आ गया है। फिर आपको उत्तर पुस्तिका श्रृंखला डाल, जो आपकी उत्तर पुस्तिका आएगी, जो आपका क्वेश्चन पेपर आएगा, बुकलेट आएगी, उसका क्रमांक डालना है। किसी का ए होगा, किसी का बी होगा, सी होगा, डी होगा। या आपको देख करके सबसे पहले यहाँ पर रंगना, मान लीजिए आपका सी आया है तो पूरा आपको सी रंग देना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको सी लिख देना है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको भरना रहेगा। तो बहुत ही आराम से आपको ये सारी चीज़ें करनी है, क्योंकि अगर यहाँ पर कोई भी गलती होती है तो वो अस्वीकार्य हो जाएगी और आपका पेपर क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगी होती है तो आपको एग्जाम से बाहर होना पड़ जाएगा। उसके बाद में आपको क्या करना है, उसके बाद में यहाँ पर जो पेपर आएगा आपका उसमें पाँच पाँच ऑप्शन दिए जाएंगे। अगर हम ओ एम आर शीट की बात करें, क्योंकि यहाँ पर देखिए पांच ऑप्शन दिए गए हैं, ए बी सी डी और ई करके दिया गया है। तो यहाँ पर मेन चीज़ ये है कि एक गोल आपको एक बार भरना है। मान लीजिए आपसे कोई मिस्टेक हो गई, आपको लग रहा था कि क्वेश्चन नंबर पच्चीस का ऑप्शन नंबर बी सही है, ठीक है। फिर आपने कई सारे क्वेश्चन करने के बाद में आपको लगा कि इसका अब डी सही था, बी गलत था, तो आपने डी को भी कर दिया और इसको कट कर दिया। तो इस हालत में आपके दोनों ही ये ऑप्शन चेक नहीं किए जाएंगे। इसीलिए अगर आपका गलत हो चाहे सही हो, जो आपने एक बार भर दिया वो भर दिया, आपको दोबारा से रिटर्न होकर के उसमें कुछ भी हस्तक्षेप नहीं करना है। जो आपने भर दिया वो भर दिया, आपको याद रखना है। दोबारा से कटिंग ये सब चीज़ें आपको नहीं करनी ओ एम आर सीट में। फिर आपकी बात आती है नीचे, अगर हम बात करें लिखा है उम्मीदवार का हस्ताक्षर हिंदी में, तो यहाँ जब आपने अपना फॉर्म ऑनलाइन किया था तो आपने वहाँ पर भी अपने साइन किए होंगे, उस प्रकार से आपको यहाँ पर साइन करना है। आपको मेन चीज़ ये याद रखनी है, कई सारे लोग यहाँ पर फर्स्ट वाला जो कॉलम है ये वाला, इसमें आपको जो करने हैं वो हिंदी में ही करने हैं, हस्ताक्षर आपको याद रखना है ये। और यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर अंग्रेजी में करने हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, हिंदी और इंग्लिश दोनों चीज़ याद रखिए। कई सारे लोग दोनों में ही इंग्लिश कर देते हैं, तो ये चीज़ आपको बहुत ज़्यादा याद रखनी है। उनका क्या होता है, गलत हो जाता है, फिर बाद में वो अपना ओ एम आर शीट लेकर घूमते हैं क्लास में, यहाँ से वहाँ, व्यवस्थापक के पास भी उनको भेज देते हैं। कई सारे जो टीचर होते हैं कि उनके पास जाइए, देखिए कुछ अगर हो सकता है तो हो जाएगा, लेकिन आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप बिल्कुल डिटेल्ड में भरिएगा, आराम से भरिएगा और सोच समझ के भरिएगा, पढ़ के भरिएगा कि आपको भरना वही है जो यहाँ पे लिखा गया है। आपको अपने मन से कुछ भी नहीं करना है। जो अगर आप इसको पढ़ते हुए भरेंगे तो आपका कभी गलत नहीं होने वाला है। उसके बाद की अगर हम बात करें तो आपका ये दूसरे पेपर का है, यहाँ पर भी आपको डालना है ओ एम आर शीट नंबर और रोल नंबर। यहाँ पर भी साथ सात ही कॉलम है, एक दो तीन चार पाँच छः सात। तो यहाँ पर भी आपको वही चीज़ देखने को मिलने वाली है। फिर आपको डेट ऑफ बर्थ डालनी है, मुख्य पेपर आपका ये सेकेंड है।
ठीक है, उसके बाद में आपको यहाँ पर उसी प्रकार से अपना उत्तर पुस्तिका का क्रमांक डालना। मान लीजिए यहाँ पर डी है तो आपको यहाँ पर भी डी लिख देना है। उसके बाद में आपको दिया गया है प्रत्येक चार्ट में एक विषय को चुनिए। जैसे कि हिस्ट्री है तो यहाँ पर सिर्फ पार्ट टू ही है तो इसको आपने चुन लिया, इधर आपका कुछ नहीं था। फिर आपको जियोग्राफी में चुनना है तो आपको पार्ट टू है या फिर पार्ट थ्री है, इसमें दो में से एक को चुनना था। उसके बाद में यहाँ पर एक एक है, इधर आपका कट दिया गया है। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पे काला करना है गोला। ये चीज़ इसमें इम्पोर्टेंट दी गई थी। अब आपको परीक्षा कक्ष में क्या क्या लेकर के जाना है, हम इसकी बात करने वाले हैं। तो आपको मूल प्रवेश पत्र जो आपने डाउनलोड किया है उसको लेकर के जाना है, साथ में ओरिजिनल आईडी लेकर के जानी है, आधार और पैन कार्ड जो आपने सबमिट किया होगा आईडी उसको आपको लेकर के जाना है ओरिजिनल। साथ में दो अपनी फ़ोटो तत्काल की हों, अभी महीने दो महीने की हों, या फिर जो आपने फॉर्म सबमिट किया था वो फ़ोटो आपके पास हो तो उनको आपको लेकर के जाना है। दो बाल पेन आपके पास काला और नीला ये सब होने चाहिए, और पानी की बोतल आप ले जा सकते हैं, सैनिटाइज़र पचास एम एल तक और दो मास्क, ये सभी चीज़ें आप लेकर के जा सकते हैं। इसके अलावा कोई भी चीज़, ब्लूटूथ हो गया, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस हो गई, घड़ी हो गई, मोबाइल हो गया, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस हो गए, माला हो गया, ब्रेसलेट हो गया, ये सब चीज़ें आप पहन के नहीं जा सकते हैं, इसीलिए आप लेकर के भी ना जाइएगा। ये चीज़ें जो हैं मूल, यही आपकी वहाँ पर देखी जाएंगी। आपने अपना फॉर्म भरा था, जो कागज़ आपने ऑनलाइन किए थे, तो हाई स्कूल का सर्टिफिकेट अगर आपसे बन सके तो ज़रूर लेकर के जाइएगा। कई बार कुछ ना कुछ फॉल्ट हो जाती है तो आपसे वहाँ पर मांगते हैं कि ओरिजिनल आप अपना सर्टिफिकेट दिखाइए, तो उसको आप लेकर के जा सकते हैं। तो यहाँ पर जो मूल चीज़ थी वो यही थी कि आपको रोल नंबर अपने आप से नहीं भरना है। अगर आपको सात कॉलम मिलते हैं तो आप अपने कक्ष निरीक्षक होगा उससे पूछ करके डालना है कि हमें आगे वाला एक कॉलम छोड़ देना है या फिर पीछे वाला छोड़ देना है, उसके बाद में आपको भरना शुरू करना है। तो ये चीज़ आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। अगर आप अपने आप भर देते हैं, आपने पहले से भरना शुरू किया और आपके टीचर ने बोल दिया बाद में कि आपको पहला छोड़ना है, दूसरे से भरना शुरू करना है, तो आपका सब गलत हो जाएगा और आपकी कॉपी चेक नहीं की जाएगी। तो आप लोग आराम से पूछ के भरिएगा अगर इस प्रकार की स्थिति वहाँ पर बनती है तो, अन्यथा अगर छः आते हैं तब तो आपको अपने आप ही भर देना है, कोई पूछने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए साथियों, मिलेंगे आपको अगली क्लास में, जब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय।